देखो बच्चों, कुछ स्टूडेंट्स पूछ रहे हैं सर एज की क्राइटेरिया बता दो कि एज जो है बढ़ा है, चालीस साल हो गया क्या फीमेल के लिए, या कैटेगरी वाइज एज क्या है। तो आप देखिए यहाँ पर समझ लेते हैं एज के बारे में। अगर हम बात करते हैं पीजीटी की, पीजीटी जो कंप्यूटर साइंस की वैकेंसी आई है पंद्रह बटे चौबीस की एनडीएमसी में, ये बी ग्रेड की वैकेंसी है, ठीक है। कौन सी ग्रेड है? बी, ध्यान रखना बी ग्रेड, ठीक है। दूसरी चीज हम यहाँ पर देख लेते हैं टीजीटी की वैकेंसी के बारे में। तो टीजीटी की वैकेंसी के बारे में अगर आप देखोगे तो टीजीटी की वैकेंसी बेटा यहां पर आई है जो tgt computer science की, ये डीओई में है, छप्पन बटे चौबीस इसका पोस्ट कोड है, ठीक है। और इसमें जो है डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन में ये भी बी ग्रेड में ही है, तो दोनों की दोनों वैकेंसी बी ग्रेड में है। अब एज की बात कर लेते हैं, तो एज के बारे में यहाँ पे आप समझो कि ये कैटेगरी दी हुई है, एज रिलैक्सेशन कैसे मिलेगा आपको, ठीक है। एक्सटेंट ऑफ एज कंसेशन, अगर बी और सी कैटेगरी में आपकी पोस्ट है, एससी और एसटी से आप बिलोंग करते हैं तो आपको पांच साल का एज रिलैक्सेशन है। यानी अगर आप एनडीएमसी में है तो मैं यहां पे लिख देता हूं एनडीएमसी के अकॉर्डिंग, ठीक है, और जो डीओई के अकॉर्डिंग, यानी एनडीएमसी में पीजीटी की एज क्या हो जाएगी और टीजीटी की एज क्या हो जाएगी। तो अगर आप एससी एसटी में हैं तो आपकी जो पीजीटी की एज है वो सैंतीस हो जाएगी और जो टीजीटी की एज है वो पैंतीस हो जाएगी, चाहे वो मेल हो या फीमेल हो, उससे कोई मतलब नहीं है। ओबीसी की अगर बात करें, ओबीसी की कैटेगरी में अगर है तो आपकी पीजीटी के लिए एज जो है वो पैंतीस साल हो जाएगी और टीजीटी के लिए जो एज है आपकी वो तैंतीस साल तैंतीस हो जाएगी, ठीक है। अगर आप पीडब्ल्यूडी कैटेगरी में आते हैं तो आपको दस साल का रिलैक्सेशन है, यानी यहाँ पे बयालीस हो जाएगी, यहाँ पे चालीस हो जाएगी। अगर आप पीडब्ल्यूडी में एससी एसटी के अंदर आते हैं तो पंद्रह साल का रिलैक्सेशन है, यानी यहाँ पे एज सैंतालीस हो जाएगी और यहाँ पर जो है एज आपकी पैंतालीस हो जाएगी। और अगर आप ओबीसी में है पीडब्ल्यूडी के अकॉर्डिंग तो तेरह साल का रिलैक्सेशन है, यानी यहाँ पे पैंतालीस हो जाएगी, यहाँ पे तैंतालीस हो जाएगी, ठीक है। इसके साथ साथ अगर आप डिपार्टमेंटल कैंडिडेट हैं, ठीक है, यानी आपने रेगुलर सर्वेंट है, लास्ट थ्री ईयर से कंटिन्यूअस सर्विस कर रहे हैं, तो आपको पांच साल का जो है एज रिलैक्सेशन मिलेगा ही, वो सभी पोस्ट के अंदर है, ठीक है, टीजीटी में भी पीजीटी में भी। तो ये एज रिलैक्सेशन से रिलेटेड है, यहाँ पर ऐसा नहीं है कि वो हो जाएगा। अब यहाँ पर आप देखिए फॉर ग्रुप सी पोस्ट, जो सी वाली, तो सी में है नहीं, चालीस साल की वहां पे दी हुई थी, तो हमारे पास ये बी वाली है इसमें। और वोमेन्स के लिए अगर आप बात करें तो वोमेन्स के लिए भी अगर अलग से एज रिलैक्सेशन निकला हुआ है तो सी वाली पोस्ट के लिए ही निकला हुआ है, बाकी एस सर्विसमैन के लिए निकला हुआ है पचपन साल बी और सी में, और डिसेबल डिफेंस सर्विस के लिए निकली हुई है। तो ये एज रिलैक्सेशन है बस, ठीक है, इसके अलावा कोई एज रिलैक्सेशन नहीं है। अगर आप कैटेगरी में आ रहे हैं एस जनरल में है वो तो बेसिकली जनरल के अंदर है उसकी पीजीटी की वैकेंसी, तो वहां पे तो एज रिलैक्सेशन लगेगा ही नहीं। भाई पीजीटी की वैकेंसी अगर हम बात करें तो पीजीटी की वैकेंसी तो सारी की सारी ही जनरल में है, तो पीजीटी की वैकेंसी में तो एज बत्तीस ही रहनी है। पीजीटी की तो चाहे कोई भी हो बत्तीस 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 ही चलेगा, क्योंकि वह तो जनरल कैटेगरी की ही वैकेंसीज है, ठीक है। बाकी टीजीटी की वैकेंसीज में आपके पास मिल जाएगा कितना आपको एज रिलैक्सेशन कैटेगरी के अकॉर्डिंग मिल जाएगा। तो जो ओबीसी के कैंडिडेट हैं उनको तैंतीस साल और जो एससी एसटी के कैंडिडेट हैं उनके लिए पैंतीस साल की Age Limit हो जाएगी, ठीक है। तो ये एज रिलैक्सेशन के बारे में है।